Hello my friends, welcome to Tally ERP nine tutorial part five. आज मैं आपको godown कैसे क्रिएट करते हैं और उसका क्या यूज़ है उसके बारे में बताऊंगा। अगर आपकी कंपनी ट्रेडिंग करती है और मैन्युफैक्चरिंग करती है तो ऑब्वियसली आपको godown भी क्रिएट करना पड़ेगा, अगर आप inventory भी tally में maintain करना चाहते हैं तो। तो उसके लिए आपको सबसे पहले F11 पे क्लिक करना पड़ेगा, या फिर आपको जो लेफ्ट हैंड साइड में नीचे फीचर्स लिखा हुआ है उस बटन पे क्लिक करें। सो आपको यहाँ पर एक नई कंपनी फीचर्स दिखाई देगी। उसके बाद में आप inventory फीचर्स पे जाएं और वहाँ पर एंटर करें। तो वहाँ पर आप नीचे जाएंगे स्टोरेज एंड क्लासिफिकेशन ग्रुप के अंदर में maintain मल्टीपल godowns. आप यहाँ पर अगर नो है तो आप उसको येस सेलेक्ट करके कंट्रोल ए दबा देंगे तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। अभी आप एस्केप बटन दबाकर वापस जाएं। अब आप चेक करें inventory इन्फो में इंटर करके कि यहाँ पर एक नया ऑप्शन आ गया होगा godowns. आप godowns पे इंटर करें एंड then creation पे इंटर करें। अब आपको godown creation करने के लिए आप उस पर क्या-क्या कॉन्फ़िगरेशन है और क्या एडवांस फीचर हैं और क्या बेसिक फीचर्स हैं उस पर क्लिक करें। आप यहाँ पर देखेंगे कि allow aliases along with names. अगर आप godown का कोई डुप्लीकेट नाम भी रखना चाहते हैं ये उसके लिए है तो आप उसको येस कर देंगे, अदरवाइज उसको नो कर देंगे। अगर आप मल्टी लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं तो आप उसका किसी दूसरी लैंग्वेज में आप अगर अलाइसिस बनाना चाहते हैं तो ये उसके लिए है। हम यहाँ पर इसको नो रखेंगे क्योंकि हम ऐसा नहीं करना चाहते। यूज़ एड्रेसेस फॉर godown, आप इसको नॉर्मली येस रखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि जब आप कुछ प्रिंट करेंगे तो ये वहाँ पर काम आएगा, तो आप उसको येस कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे, अब हमने जैसे कि हमने ब्रांचेस बनाए थे। अब सपोज़ कीजिए कि हमारे हर ब्रांच में हम लोग inventory ट्रांसफ़र करते हैं और वहाँ पर godown भी maintain करते हैं, तो हम लोगों को पता होना चाहिए कि किस godown में कितना inventory बाकी है, जिससे कि हमारे को डिलीवरी में आसानी रहेगी। तो उसके लिए हम यहाँ पर godown क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। तो आप यहाँ पर सबसे पहले godown का नाम लिखेंगे, जैसे कि हमारा हेड ऑफिस दिल्ली में है तो हम, और manufacturing unit also in Delhi, तो हम वहाँ पर बनाएंगे। अब सपोज़ कीजिए आपको दिल्ली में ही आपके कई सारे godown हैं, फैक्ट्री में भी आपने अलग-अलग godown बनाए हुए हैं, तो आप वो भी रख सकते हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि बहुत बड़ी कंपनियों में एक ही यूनिट, एक ही डिवी अलग सारी डिवीज़न्स होती हैं, तो सभी डिवीज़न्स अपना अलग-अलग अकाउंट्स maintain करती हैं। तो जब कभी भी एक डिवीज़न दूसरे डिवीज़न से, एक ही कंपनी की जो डिवीज़न्स होती हैं वो आपस में जब मटेरियल को ट्रांसफ़र करती हैं तो वहाँ पर भी एक मटेरियल इशू स्लिप इशू की जाती है, जिसके द्वारा अकाउंटिंग रखी जाती है, जो कि कॉस्ट सेंटर, जो कि हर डिवीज़न की प्रॉफिटेबिलिटी को देखने के लिए यूज़ की जाती है। तो अब बेटर है कि मैं सजेस्ट करूँगा कि हर एक जितने भी आपके godown हैं वो आप क्रिएट करें, क्योंकि आपको inventory भी अगर आपको सर्च करनी है तो आपके लिए बहुत इजी रहेगा और आप देख सकते हैं कि किस godown में मटेरियल है और किस godown में कितना मटेरियल है। सो आई विल सजेस्ट कि आप सर जितने भी आपके godown हैं वो बनाएं। तो अब जैसे कि हम हेड ऑफिस का बना रहे हैं तो हम इसमें लिखेंगे दिल्ली godown, जैसे कि आपने उनका नाम रखा हुआ है godown नंबर वन, आप एल रखना चाहते हैं, आप उसका एड्रेस भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको मेन लोकेशन को सेलेक्ट करना पड़ेगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट होती है। अगर हमारा कुछ स्टॉक किसी थर्ड पार्टी के पास भी रखा हुआ है तो हम इसको रखेंगे, अदरवाइज़ नो। ये आपको हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी आप इसको नो ही रहने दें, दोनों ही ऑप्शंस को एक्सेप्ट कर दें। आप कंट्रोल आर दबाएं, then back space number two, यहाँ पर आप सपोज़ करें आपका पहले लाजपत नगर में था तो दूसरा कहीं और है, सपोज़ करें आपका कनॉट प्लेस में था तो आप वहाँ भी देख सकते हैं दिल्ली, इसको भी आप मेन लोकेशन में डालें। अब आप देखें कि ये दोनों दिल्ली में हैं और हमने अंडर कर दिया। अब आप चाहते हैं कि सिर्फ दिल्ली लोकेशन के आपको जितने भी godowns हैं उनका टोटल inventory देखना है, ना कि किसी एक godown का देखना है। तो आप मैं सजेस्ट करूंगा पहले एक एक दिल्ली godown के नाम से एक गुरु godown क्रिएट करें, Delhi godown main, not main, आप कुछ भी लिख सकते हैं, सिर्फ दिल्ली godown ही लिखें। So Delhi location will be the better word I think, Delhi location. So address आप सिर्फ दिल्ली ही डालेंगे, अंडर मेन में डालेंगे। अब हम बैक स्पेस से जाके वापस जाएंगे। अब हम यहाँ से अल्टर करेंगे, हम जो दिल्ली godown नंबर वन है उस पर क्लिक करेंगे, अंडर जाएंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे। अब मेन लोकेशन की जगह हम यहाँ पर दिल्ली लोकेशन को चूज़ करेंगे, क्योंकि हम बड़ा इजीली अब जब कभी भी हमको सिर्फ दिल्ली लोकेशन में कितना हमारे पास को मटेरियल है वो सब चेक करना है तो ये हमारे लिए इजी रहेगा। तो आप उसको येस कर देंगे। आप दूसरे को भी इंस्टेड ऑफ मेन लोकेशन आप उसको आ, ये आप दिल्ली लोकेशन में आप कर देंगे, ठीक है। सो आप इसी तरह से ही हर एक लोकेशन का आप godown क्रिएट कर सकते हैं और उनकी ग्रुपिंग भी कर सकते हैं। सो जो आपको बाद में ग्रुप में देखने के लिए बहुत इजी रहेगा। ओके माय फ्रेंड्स, अभी मैं आपको नेक्स्ट ट्यूटोरियल में inventory के बारे में बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much. Don't forget to subscribe if you like my channel. Thank you.